आज मैं आपको शुकर वारत नानज खाते हूं इसके लिए इंग्रीडियन्स नो नम कीजिए मैदा आदा किरो पानी एक सुपचास मिली लीटर गील वान सिक्स्टी मिली लीटर औरिज कलर क्वाटर टी स्पून बेकिंग सोडा फाफ टी स्पून दही टू टी स्पून आप डो बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे प्रेले पानी डालें इसमें नेड़ किया हुआ गी डालें दही एड करें डेकिंग सोडा और और यह कलर एड़ करके अच्छी तरह मिक्स करें सब चीज़े मिक्स करने के बाद तुरह तरह तरह मैंदा एड़ करें तरह मैं जड़ करें लो लो एड़ करें लोग्याद लो गाद करें लोग्याद करें कि आप।कर अप।कर बाइब उना कि इनले जड़ को तिस भीजार जही है कि अप।कर इता बाली जड़ है कि अप।कर आप।कर जाओ से कि लिएय जिले प्रयुक्षकर अब हातों की मिदल से भूदना स्टार्ट करें और सॉफ्ट रो त्यार करें इसे आटेक तरह नहीं बोदना अधियले को मसा अफास ब्रैस करें उपर नीचे डौर आपके दियार करें तीन से चार दवा नीचे से उपर अटर रखें कि लुब में आदेक के लिए रेस्ट के रहते हैं जोब में बनाने के लिए और शीरा बनाने के लिए रेस्ट के रहते हैं 3 पौँ चिनी एक पानी डार पर शीरा त्यार करें अब शीरा त्यार करते हैं सबसे पहले पानी आड़ करें इसके साथ ही चिनी आड़ कर दे इसे मीडियम फ्लेम पर कुप करें चमज में सलसल हिलाते रहें क्वार्टर टी स्पून इलाइचे पाउडर एड़ करें केवडा वाटर साथ से आठ ड्रॉप्स डालें मीडियम फिलेम पर मिजीद कुप करें जब तक इसकी एक तार ना बन जाए जब शीरे की एक तार बन जाए तो शीरे रेड़ी है अब इससे ठंडा करने करें रखें आदा ग्याटर हो चुका है अब शक्कर बारे की शीर बनाना स्टार करते है गुलाई में इसके रोल करें करते हैपिया थश्ड़ एक sizin अड़म तार करने में कार रहा है आदार करी आड करी में इसस्याइस हा रखें बैंदेंगे ऐतर कर को क्या रखें से रहा का क्या है या我 भॉणियाभ करते हैές पार को दいます तक कि आलपा कुछा का चार है नियुक्त। पारेकि एक यह शेव दे दे दें दूसरी शेव नमक पारे कितना भी दे सकते हैं थोड़ा सा मियादर स्प्रिंकर करें इससे शकर पारे आपसमें जुड़ेंगे नहीं आप हम इन्हें फराई करें गी आड़ करें गी गरम हुज़े तो फ्लेम लो कर दे इसमें शकर पारे आड़ करें इसे चमस से नहीं लाना जब पाक कर थोड़ा से उपर आ जाए तो इसके साइड चेंज करेंगे जब शेकर पायर पूर का रूप पर आजए इसके साइड चेंज करें चमस ही लाकर दोबारा ऐसे लो फुलेम पर रखेंगे ताकि अंदर से अच्छी तरफ आ जाए लाइंड गोलन कलर आने तक रूप ने पर फुल करें लाइंड गोलन कलर आ जाए तो निकाल लें अब इसमें दूसरी शेप के शिकर पार याड़ करें इसे भी लोग फिलेंब पे फ्राइक करेंगे जब इसका गी स्टेंड हो चाहें नीम गर्म शीरे में आड़ करें 3-4 मिनट तक शीरे में डिप करके दिशाफ करेंगे इसे देखें ये पूल के उपर आगे हैं अब इसके साइड चेंज करेंगे अब इसके साइड चेंज करेंगे करेंगे दुनने तरफ से नाट बोल्डन करेंगे हैं उचया पनकार नहीं पर इसके दिप करेंगे इसके साइड शीरे में इसके भाइब करते हैं शेकर पार्याजे ये राइस प्सान दाए तो लाइक करें शेयर करें और भी द्वा में जाद रहें स्टेर जून अलाफीस